Hello everyone, I am Anshu Agarwal. I hope अब तक तो आपको पता चल ही चुका होगा कि रिजल्ट आ चुका है, ठीक है। फिर भी अभी विद इन 15 टू 20 मिनट्स के अंदर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, तो अभी तक जितने बच्चों से बात हो रही है, कई लोग डिसअपॉइंट हैं उनके मार्क्स को लेके, ठीक है। तो उससे रिलेटेड मैं आपको बता दूंगा। और हाँ, अभी तक हाईएस्ट परसेंटाइल हमारे यहाँ से 98 आए हैं, और आप लोग जितने भी लोगों को हमारे चैनल से हेल्प हुई हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको क्या हेल्प हुई थी, ठीक है। और आप अपने परसेंटाइल भी ज़रूर बताना, ठीक है। अब रिजल्ट से रिलेटेड बात कर लेते हैं। ये मेरे क्वांट के परसेंटाइल थोड़ा सा, ठीक है, चलो काम की बात। देखिए, जैसे मेरे भी क्वांट के जो परसेंटाइल हैं, लेकिन जो परसेंटेज है वो जो मैंने कैलकुलेट किए थे उससे कम है, है ना। ऐसे ही सभी बच्चों के, आप में से जितने भी लोग देख रहे होंगे, मेरे ख्याल से क्वांट में आपके परसेंटेज आपको कम दिख रहे होंगे, है ना, एग्री। तो मेरा इसमें पर्सनल मानना है कि वो जो प्लस थ्री मार्क्स इन्होंने देने की कही थी, प्लस थ्री मार्क्स, है ना, वो शायद नहीं दिए होंगे, क्योंकि अगर हम वो थ्री मार्क्स को ऐड नहीं करें तो अप्रॉक्सीमेटली वही नंबर आपके आएंगे, है ना, जो आपके अभी स्कोर कार्ड पे शो हो रहा होगा। तो हाँ, इसमें आप एक काम क्या करना वो मैं बता देता हूँ। सेम डीएम में भी मुझे लग रहा है कई लोग डीएम के उससे भी सेटिस्फाइड नहीं है, तो डीएम में भी जो कई बच्चे बोल रहे थे एक सेट को लेके इशू था, उसमें भी हो सकता है इन्होंने वो मार्क डिडक्ट कर लिए हों, ठीक है। अब ये पता कैसे चलेगा, ये मेन चीज़ है। तो देखना, जेट की वेबसाइट पे लॉगिन पे क्लिक करना, लॉगिन पे, ठीक है। ये कैंडिडेट, अ, रिजल्ट वाली टैब पे नहीं, या कैंडिडेट रिस्पॉन्स वाली टैब पे नहीं, कौन सी टैब पे, लॉगिन वाली टैब पे। फिर रेज योर क्वेरी करके जो एक होता है ना राइट साइड में कॉर्नर पे देखना, रेज योर क्वेरी, उस पर आप टाइप करके पूछ लेना कि भाई क्वांट में क्या आपने वो थ्री मार्क्स अलॉट किए हैं कि डिडक्ट किए हैं वो, प्लस डीएम में भी क्या आपने ऐसा कुछ किया है। तो ये क्वेरी आप रेज कर देना, तो फिर आपको एग्जैक्ट रीज़न पता चल जाएगा कि आपके जो मार्क्स कम आ रहे हैं वो क्यों आए। मेरा पर्सनल मानना है कि जो प्लस थ्री मार्क्स उन्होंने रिस्पॉन्स शीट में देने की कही थी कि हम अलॉट करेंगे, वो नहीं दिए होंगे। लेकिन अब दूसरे साइड पे आते हैं, ओवरऑल अगर आप देखोगे तो परसेंटाइल फिर वही आया है जो आना चाहिए था, है ना। तो परसेंटाइल में आपके कोई फ़र्क नहीं पड़ा। जैसे मैंने जो अपने परसेंटाइल सोचे थे वही हैं, ठीक है, क्योंकि जेट हंड्रेड तो देता नहीं है, ठीक। वैसे ही बाकी बच्चों के भी, कुछ मेरे बच्चे के, यानी जो मुझसे पढ़े हुए हैं साल भर, उनके जो जो मैंने अप्रॉक्सीमेटली परसेंटाइल सोचे थे उन सबके वही 97, 98 अप्रॉक्स मैंने बताए थे। इवन वो मुझसे खुद बोल रहे थे कि नहीं सर इतने नंबर में तो 99 प्लस आ जाएगा, तो फिर मैंने कहा था कि हो सकता है आ जाए, लेकिन मेरे हिसाब से इतना आना चाहिए, तो वो उतना ही अप्रॉक्सीमेटली आया, उन्नीस बीस का फ़र्क है, लेकिन ड्रास्टिक चेंज नहीं है। फिर भी आपके मन में अगर कोई डाउट है क्वांट और डीएम को लेके, तो वो वहाँ पे आप जाके क्लियर कर सकते हो। और अगर आपको हमारे चैनल से कोई भी हेल्प होती है, और इतने अच्छे अच्छे परसेंटाइल और रिजल्ट आपने देख ही लिए, CAT में भी 99.93 हमारे स्टूडेंट के आए थे ओवरऑल, है ना, जैट में भी अभी तक 98 तो आ ही चुका है। तो आप हमारी वेबसाइट CAT IPMAT, अच्छा अभी एक चीज़ और बताऊंगा, है ना, ध्यान रखना, CAT I P mat dot com, जो भी आपकी पहचान में आप खुद अगर ड्रॉप लेने वाले हो तो स्लैश CAT ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री इस पर जाके हमारा कोर्स परचेस कर सकते हो, या नेक्स्ट ईयर CAT देना हो उसके तो स्लैश CAT ट्वेंटी ट्वेंटी फोर पे जाके आप कोर्स परचेस कर सकते हो, ठीक है। और वैट पी आई की अगर आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हो, है ना, तो फ्री पीडीएफ हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं। आप हमारी वेबसाइट पे जाना, यही CAT I P mat dot com, है ना, इधर लिख देता हूँ CAT I P mat dot com, बस इतना। इसमें स्क्रॉल डाउन करना एकदम बॉटम तक, आपको एक पीडीएफ मिल जाएगी, उसको डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो thanks for watching this video, all the best.